कभी किसी का नाम लेकर कुछ बोलता नहीं, लेकिन कुछ सोशल मीडिया के ऊपर मैं अभी देख रहा था आशू भाई का इंटरव्यू, और आशू भाई बार बार एक बात बोल रहे हैं, आशू मलिक साहब, कि मैंने उनको कहा। मेरी समझ में नहीं आता कि जब आपका चुनाव था तो आपके चुनाव में हमने चुनाव न लड़ने का फैसला किया और सिर्फ इसलिए किया कि हमें भाजपा को हराना है, और भाजपा को हराने के लिए हमने खुद भी चुनाव नहीं लड़ा और सिटिंग एमएलए हमारे वहाँ मसूद अख्तर साहब थे, उनको भी टिकट नहीं दिया गया, लेकिन हमने आपका चुनाव पूरी ईमानदारी के साथ लड़ा और आपको जिता करके भेजा। और लड़ाई हमारी भाजपा के साथ है, हमारी लड़ाई आपके साथ है ही नहीं। समाजवादी पार्टी सहारनपुर के अंदर पिछले नगर निगम के चुनाव में दस हज़ार वोट लिए थे, जबकि वहाँ उस वक्त समाजवादी पार्टी के एमएलए भी थे। लड़ाई भाजपा के साथ है और ये भाजपा की साजिश में आप क्यों हिस्सेदार बन रहे हो? भारतीय जनता पार्टी की कोशिश है कि किसी भी तरह से हमारा जो बुनियादी वोट है उसके अंदर तकसीम कराई जाए। और आप देख रहे हो कि वो बार बार नारा दे रहे हैं कि पसमंदा समाज की रैली कराएंगे, इसकी रैली कराएंगे, उसकी रैली कराएंगे, पसमंदा समाज की रैली कराएंगे। आप सरकार में, आपने पसमंदा समाज के लिए क्या किया? आप सरकार में हैं, आपने उल्टे सीधे मुकदमों में लोगों को लाद करके भेजते हो तो उसमें तो आप किसी को नहीं देखते, उसमें तो सिर्फ आप नाम देखते हो कि किसका नाम से क्या पहचान है, उसके आगे क्या लिखा हुआ है, उससे आपको मतलब नहीं होता। और ये साजिश भाजपा कर रही है और भाजपा की उस साजिश के हिस्सेदार आप भी बन रहे हो। मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ। कह दिया सूरमा भोपाली, अरे भाई आपसे क्या मतलब? हम चुनाव मैदान में उतरे हैं, भारतीय जनता पार्टी के साथ लड़ाई है, खेल सीधा समीकरणों का है, आंकड़ों का है। आप कौन से तरीके से चुनाव के अंदर यहाँ फाइट में भी आने की स्थिति में नहीं हो। अगर सारे के सारे लोग भी वोट डाल दें, जब तक प्लस वोट नहीं होगा तब तक जीतने का कोई रास्ता नहीं है। सहारनपुर मेयर के चुनाव में बिल्कुल समीकरण साफ है, लड़ाई बसपा और भाजपा के बीच में होनी है और बसपा और भाजपा के बीच की लड़ाई में आप कहीं भी नहीं हैं। आप क्यों अपने ऊपर ले रहे हो? आप मेरे दोस्त थे, दोस्त हो, दोस्त रहोगे। मैंने तो किसी भी जगह, एक भी जगह आपका नाम नहीं लिया, आप दस जगह मेरा नाम क्यों ले रहे हो?
मुझे बड़ा अजीब लगा और मैं आपसे भी गुजारिश करता हूँ क्या आप एमएलए बन गए, अपना पाँच साल मज़े कीजिए, एमएलए आप बन गए, समाज के लिए अच्छे काम करने की बात सोचिए। जब लड़के जेलों में जा रहे थे तब खामोशी इख्तियार किए किए हुए सब लोग बैठ गए थे। मैंने उसके ऊपर कहा और मैंने गलत क्या कहा उस पर, उसके अंदर तो सभी लोग शामिल थे। उसमें तो हमारी पार्टी के एमपी को भी मैंने कहा चार जनप्रतिनिधि होते हुए ये ये क्यों हुआ, तो उसके अंदर आप अकेले कहाँ से हो गए? मलिक साहब, राजनीति बड़ी आसान चीज़ नहीं है, समझने की ज़रूरत है। लोग आपको इस्तेमाल करना है, इस्तेमाल मत होइए। भारतीय जनता पार्टी के ख़िलाफ़ ये लड़ाई है और भाजपा के ख़िलाफ़ इस लड़ाई के अंदर जिस तरह हमने सहयोग किया।